नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी Shri Krishna Janmashtami की बधाई। वर्ष 2024 में मिलेंगी इतनी सरकारी छुट्टियां। राज्य में dengue मरीजों की संख्या में हुई बढ़ोतरी। सीएम नीतीश ने लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर इस दिन बुलाई बड़ी बैठक। वर्ल्ड कप में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच का सिर्फ एक टिकट बिक रहा इतने में। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी Shri Krishna Janmashtami की बधाई। आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा सभी को Shri Krishna Janmashtami की बधाई दी गई है। बता दें कि सीएम नीतीश के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर सभी को Shri Krishna Janmashtami की बधाई देते हुए लिखा गया है कि Shri Krishna Janmashtami के शुभ अवसर पर प्रदेश एवं देशवासियों को हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। मेरी कामना है कि यह पावन पर्व राज्यवासियों के जीवन में सुख, शांति और समृद्धि लेकर आए। वहीं दूसरी ओर राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा ट्वीट कर लिखा गया है कि Shri Krishna Janmashtami के पावन अवसर पर समस्त Bihar वासियों व देशवासियों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। हमें योगेश्वर श्री हरि द्वारा दी गई शाश्वत शिक्षाओं और संदेशों को आत्मसात करने की यथेष्ट प्रेरणा एवं शक्ति प्राप्त हो, ऐसे ही उनसे प्रार्थना है। जय Shri Krishna. आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज Janmastami कई जगहों पर बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा, तो वहीं कल मंदिरों में Janmastami का त्योहार मनाया जाएगा। इसको लेकर Patna स्थित इस्कॉन मंदिर में कई तैयारियां भी की गई है। वर्ष 2024 में मिलेंगी इतनी सरकारी छुट्टियां। वर्ष 2024 के लिए Bihar सरकार के द्वारा सरकारी छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है, जिसके तहत कुल छप्पन दिन छुट्टी मिलने वाली है, जिसमें रविवार को भी छह छुट्टियां शामिल है। बता दें कि जारी किए गए इस कैलेंडर के अनुसार वर्ष 2024 में Bihar राजस्व दंडाधिकारी न्यायालयों के तहत 15 दिन ऐच्छिक छुट्टी, 20 दिन और एनआईए के तहत कुल 21 दिन की छुट्टी मिलेगी। हालांकि पूरे वर्ष में सरकारी कर्मी अधिकतम 35 दिनों की छुट्टी ही ले पाएंगे। वहीं मुस्लिम त्योहारों के अवकाश की तिथि में परिवर्तन संभव हो सकता है। इसके अलावा एनआई एक्ट के तहत वार्षिक बैंक लेखाबंदी अवकाश हर साल की तरह पहली अप्रैल को निर्धारित है। कार्यपालक आदेश के तहत सामान्य अवकाश पंद्रह दिन मिलना है, जिसमें तीन दिन रविवार पर रहा। इसी तरह एनआई के तहत घोषित इक्कीस दिनों के अवकाश में एक दिन रविवार पर रहा है, तो इसकी छुट्टियां बीस दिन हुई। इसके अतिरिक्त प्रतिबंधित अवकाशों की संख्या बीस दिन निर्धारित है, जिसमें दो दिन रविवार पर रहे हैं। राज्य में dengue मरीजों की संख्या में हुई बढ़ोतरी। Bihar में dengue मरीजों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। बता दें कि Bihar के जिस जिले में dengue के सबसे अधिक मरीज मिले हैं, उनमें Bihar की राजधानी Patna और भागलपुर है, जिसमें भागलपुर में dengue मरीजों की संख्या एक सौ उन्नीस है, तो वहीं Patna में dengue मरीजों की संख्या निन्यानवे हो चुकी है। वहीं अगर अन्य जिलों की बात करें तो बेगूसराय, गया, बांका, वैशाली व भोजपुर में dengue मरीजों की संख्या दस दस है। बाकी बचे इकतीस जिले ऐसे हैं जहाँ dengue मरीजों की संख्या दस से कम है। मालूम हो कि मंगलवार की शाम तक राज्य में dengue मरीजों की संख्या तीन सौ पच्चीस तक पहुंच गई थी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि dengue के बढ़ते मामले को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी कई दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, जिस पर स्वास्थ्य विभाग की ओर से काम करने की शुरुआत भी कर दी गई है। वहीं बीते दिन इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अमृत प्रत्यय के द्वारा भी अधिकारियों के साथ एक उच्च स्तरीय बैठक की गई थी, जिसमें कई दिशा निर्देश दिए गए।
Bihar के इस जिले में कम हुआ crime graph. एक तरफ जहां Bihar में आपराधिक मामलों में बढ़ोतरी हो रही है, तो वहीं दूसरी ओर Bihar का एक ऐसा जिला है जहां अपराध के आंकड़ों में कमी आई है। बता दें कि यह गोपालगंज जिला है। बता दें कि इस बात की जानकारी गोपालगंज एसपी स्वर्ण प्रभात के द्वारा प्रेस रिलीज कर दी गई है, जिसके तहत गोपालगंज में एक साल में हत्या का ग्राफ पचास फीसदी गिरा है। वहीं इसके अलावा लूट में पंद्रह प्रतिशत की कमी आई है। बता दें कि यह आंकड़ा पिछले साल अगस्त बाईस की तुलना में कम है। हालांकि इन सबके बीच हथियार और गोली बरामद में एक सौ दस प्रतिशत की वृद्धि भी हुई है। वहीं जिले के सूची में टॉप पर रहे अपराधियों को गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भी भेजा गया है और अब जल्द ही से जल्द इन्हें सजा दिलाने के लिए स्पीडी ट्रायल चलाने की अनुशंसा भी की गई है। BPSC को लेटर जारी कर kk pathak ने इस मुद्दे पर मांगा जवाब। इन दिनों Bihar में शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिससे कि एक तरफ जहां शिक्षकों में आक्रोश देखने को मिल रहा, तो वहीं दूसरी ओर शिक्षा विभाग और राजभवन के बीच भी अनबन की बात सामने आई। बता दें कि अब इसी कड़ी में विभाग की ओर से BPSC को एक पत्र लिखा गया है, जिसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में लगाई टीचरों की ड्यूटी पर उनसे जवाब मांगा गया है। विभाग के माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद की तरफ से BPSC के सचिव को पत्र लिख कहा गया है कि कर्मचारियों के प्रमाण पत्र सत्यापन में टीचरों की ड्यूटी लगाना नियमों के विपरीत है, इसलिए उन्हें तुरंत कार्य मुक्त किया जाए। यह किसी भी स्थिति में स्वीकार्य नहीं है और न ही शिक्षा के हित में है। ऐसे में इस कार्य से शिक्षकों को मुक्त कर इसकी सूचना विभाग को दी जाए। पटना में दिल्ली के मुख्यमंत्री के खिलाफ समन जारी। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के खिलाफ पटना सिविल कोर्ट के द्वारा पटना हाई कोर्ट के एक वकील रवि भूषण कुमार वर्मा के द्वारा दायर परिवाद को लेकर समन जारी किया गया है। ऐसे में इस मामले पर अगली सुनवाई उन्नीस अक्टूबर को होने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना सिविल कोर्ट के द्वारा अरविंद केजरीवाल के खिलाफ यह समन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जुड़े मामले को लेकर जारी किया गया है। दरअसल यह मामला पीएम मोदी को अनपढ़ कहे जाने का है। मिली मेरी जानकारी के अनुसार केजरीवाल के खिलाफ दायर परिवाद पर निचली अदालत के द्वारा आईपीसी की धारा तीन सौ बत्तीस, पाँच सौ तथा पाँच सौ पाँच के तहत संज्ञान लिया तथा समन जारी करने का निर्देश दिया गया। बता दें कि शिकायतकर्ता का कहना है कि संवैधानिक पद पर आसीन पीएम को अनपढ़ कहने से उनके करोड़ों प्रशंसक आहत हुए हैं। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रधानमंत्री की छवि को धूमिल करने का प्रयास है। अगवानी घाट गंगा पुल ध्वस्त होने के मामले में इस दिन होगी सुनवाई। पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा भागलपुर के पास अगवानी घाट पर गंगा नदी के ऊपर बन रहे पुल के ध्वस्त होने के मामले को लेकर अधिवक्ता मणिभूषण सिंगर व ललन कुमार की जनहित याचिका पर सुनवाई की गई। बता दें कि पिछली सुनवाई में कोर्ट के द्वारा पुल निर्माण कंपनी एसपी सिंगला को हलफनामा दायर कर अंडरटेकिंग देने का निर्देश दिया गया था और साथ ही यह भी कहा गया था कि पुल ध्वस्त भाग का निर्माण कंपनी के द्वारा अपने पैसे से करवाया जाएगा। बता दें कि अब इस मामले पर कोर्ट के द्वारा अगली सुनवाई तेरह सितंबर दो हज़ार तेईस को की जाएगी। बता दें कि इस मामले को लेकर अधिवक्ता मणिभूषण प्रताप सिंगर के द्वारा जनहित याचिका दायर कर कहा गया था कि भ्रष्टाचार, घटिया निर्माण सामग्री और निर्माण कंपनी के घटिया कार्य से ये पुल दोबारा टूटा है। ये पुल सत्रह सौ करोड़ रुपए की लागत से बन रहा था। इस मामले की जांच स्वतंत्र एजेंसी से कराई जानी चाहिए।
राज्य के प्राइवेट स्कूलों ने गरीब बच्चों को दिया धोखा। Bihar के दो ऐसे निजी स्कूलों को चिन्हित किया गया है, जिनमें दस ऐसे बच्चे को चिन्हित किया गया है जिनका स्कूल के रजिस्ट्रार पर नाम ही नहीं है। बता दें कि सभी बच्चे स्कूल ही नहीं आते। ऐसे में अब विभाग की ओर से इन स्कूलों को संबंधित जिला शिक्षा कार्यालय के माध्यम से कारण बताओ नोटिस भेजने को कहा गया है। मालूम हो कि सभी स्कूल वो हैं जिन्होंने पच्चीस फीसदी आरक्षित सीटों पर गरीब बच्चों का नामांकन नहीं लिया है और सरकार से पैसे लेने के दौरान उनकी सीट पर फर्जी छात्रों के नाम डालकर उनकी संख्या बढ़ा दी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शिक्षा के अधिकार के तहत निजी स्कूलों को कक्षा एक या नर्सरी में प्रति सेक्शन 25 फीसदी बच्चों का दाखिला लेना अनिवार्य है, क्योंकि स्कूल के द्वारा जितने बच्चों को उन आरक्षित सीटों पर गरीब बच्चों का नामांकन लिया जाता है, उसके हिसाब से राज्य सरकार की ओर से इन्हें प्रति बच्चा छह हजार रुपए सालाना दिए जाते हैं। जीप के बैकलाइट में छिपाकर हो रही थी शराब की तस्करी। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्करों के द्वारा तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा। बता दें कि ताजा मामला Bihar के गोपालगंज के मीरगंज थाना क्षेत्र के लंगड़ा पुल के पास का है, जहां पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर एक जीप के बैकलाइट के अंदर रखे गए भारी मात्रा में 248 पीस देसी शराब के टेट्रा पैक को बरामद किया गया है और साथ ही पुलिस के द्वारा एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसके खिलाफ उत्पाद अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। बता दें कि पूछताछ में मिली जानकारी के अनुसार यह शराब यूपी से सिवान जा रहा था। Bihar के स्कूलों में घोषित आकस्मिक छुट्टियों पर हो सकती है पुनर्विचार। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा Bihar के सरकारी स्कूलों में छुट्टी को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया है, जिसके तहत राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में किसी भी हाल में राइट टू एजुकेशन के तहत 200 से 220 दिन की पढ़ाई कराई जाएगी। बता दें कि आधिकारिक जानकारी के मुताबिक राइट टू एजुकेशन के तहत क्लास चलाने के लिए अगर आवश्यकता होती है तो घोषित या आकस्मिक अवकाशों पर पुनर्विचार किया जाएगा। विभाग का कहना है कि पहले स्कूलों का निरीक्षण नहीं होता था, जिस वजह से यह स्पष्ट नहीं हो पाता था कि स्कूल कितने दिन बंद हुए और कितने दिन खुले, लेकिन अब यह सब कुछ स्पष्ट हो रहा है। वहीं इससे पहले निरीक्षण की ऐसी कोई व्यवस्था नहीं होने की वजह से जिला शिक्षा पदाधिकारी घोषित एवं आकस्मिक छुट्टियों के आधार पर ही विद्यालय में पढ़ाई के कुल दिनों की गणना करते थे। सीएम नीतीश ने लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर इस दिन बुलाई बड़ी बैठक। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारी शुरू कर दी गई है। इसी कड़ी में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में Bihar की सत्तारूढ़ पार्टी जेडीयू के द्वारा भी इस चुनाव की तैयारियों को लेकर दो दिवसीय बैठक बुलाई गई है, जिसमें 11 सितंबर को पार्टी के जिलाध्यक्षों की बैठक बुलाई गई है, तो वहीं 12 सितंबर को जिला प्रभारियों और अन्य नेताओं की बैठक बुलाई गई है। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इस बैठक में सीएम नीतीश के द्वारा चुनावी तैयारियों की समीक्षा की जाएगी। वहीं इसके अलावा तीस सितंबर को महागठबंधन की भी बैठक होने वाली है, जिसमें यह निर्णय लिया जाएगा कि 2024 में किस पार्टी को कितनी सीट मिलेगी।
भारत और इंडिया पर सुशील मोदी का बयान। इन दिनों पूरे देश में भारत और इंडिया को लेकर राजनीतिक पार्टियों के बीच बयानबाजी का दौर चल रहा है। एक तरफ जहां विपक्षी पार्टियों का जी बीस सम्मेलन के अवसर पर आयोजित रात्रि भोज के लिए अंग्रेजी में लिखे आमंत्रण पत्र में प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखे जाने पर विरोध किया जा रहा, तो वहीं दूसरी ओर सत्तारूढ़ पार्टी के द्वारा इसे सही बताया जा रहा। इसी कड़ी में Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा इस मुद्दे पर हो रहे विरोध पर अपना बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि विपक्षी गठबंधन के लोग पीएम मोदी के विरोध करते करते इतनी हद पार कर चुके हैं कि अब वह सनातन धर्म, हिंदू संस्कृति और भारत का भी विरोध कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि संविधान मूलतः अंग्रेजी में लिखा गया है, इसलिए उसमें भारत और इंडिया दोनों शब्दों का प्रयोग किया गया है। दोनों शब्द संवैधानिक है। दुनिया में किसी भी देश के दो नाम नहीं है और नाम का अनुवाद नहीं होता, लेकिन अगर हम पचहत्तर साल अपने देश भारत को अंग्रेजी में इंडिया लिखते आ रहे हैं तो इसे ही सही नहीं कहा जा सकता। हम भारत माता की जय बोलते हैं, लेकिन अगर विपक्ष इंडिया माता की जय बोलना चाहते हैं तो उन्हें कौन रोका है। स्वास्थ्य विभाग व पुलिस में बहाली को लेकर तेजस्वी यादव ने किया ऐलान। बीते दिन Bihar के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री Tejashwi Yadav college of commerce arts and science के स्थापना दिवस सह हीरक जयंती समारोह में शामिल हुए, जहां उन्होंने सभी को संबोधित करते हुए कहा कि वर्ष 2025 तक 10 लाख नौकरी दी जा सके, इसको लेकर तैयारियां जोरों शोरों से की जा रही है। उन्होंने बताया कि फिलहाल विभागों की रिक्तियों की गणना की जा रही है। सरकार की ओर से बहुत जल्द ही राज्य में स्वास्थ्य विभाग और पुलिस में चार लाख से अधिक पदों पर बहाली की जाएगी। वर्तमान में Bihar में एक दशमलव सात शून्य लाख पद पर शिक्षक भर्ती चल रही है। इसके साथ ही उन्होंने बीजेपी पर आरोप लगाते हुए कहा कि जिसके द्वारा भी प्रधानमंत्री की डिग्री पर सवाल उठाया जाता है उसे जेल भेज दिया जाता। मैं जब राजनीति में आया तो लोगों ने मुझे अनपढ़ बोला। हम स्पोर्ट्समैन थे, पढ़ाई छोड़ दी। मैं दो दो मुख्यमंत्री का बेटा हूं। उस दौरान के समय को लोग जंगल राज बोलते हैं। अगर ऐसा था तो मैं अपनी फर्जी डिग्री बनवा सकता था। वर्ल्ड कप में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच का सिर्फ एक टिकट बिक रहा इतने में। अगर आप भी world cup 2023 में भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाली मैच को देखना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाला यह मैच 14 अक्टूबर को नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाने वाला है। लेकिन आपको बता दें कि इस मैच को देखना आपके पॉकेट पर बहुत भारी पड़ सकता है, क्योंकि भारत पाकिस्तान मैच की एक टिकट की कीमत सत्तावन लाख है। दरअसल भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले इस मुकाबले की एक टिकट की कीमत V I A Jio Jio platform पर सत्तावन लाख बासठ हजार छह सौ छिहत्तर रुपए मिल रही है। वहीं इस मैच के टिकट की शुरुआती कीमत इस प्लेटफॉर्म पर सत्तावन हजार एक सौ अंठानवे रुपए है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि world cup 2023 की शुरुआत 5 अक्टूबर से होने वाली है। ऐसे में 12 साल के बाद भारत एक बार फिर 50 ओवर के विश्व कप की मेजबानी करने वाला है। टीम इंडिया अपने अभियान का आगाज 8 अक्टूबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलकर करेगा। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव आठ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल चौरानवे दशमलव पाँच एक रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच सात रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर है। वहीं इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कुनर शर्मा, सुरेंद्र कुमार, नुसरत बनो, उमेश ऋषिदेव, कुश कुमार यादव, कमलेश शर्मा, नुन्नू गोलू कुमार, रंगीला भान प्रकाश, मोहम्मद फहीम, अर्जुन राम, राजकिशोर महतो, धनंजय कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, अनुपमा कुमारी, बाबूलाल मरांडी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार राज्य में आपराधिक घटनाओं में कमी आए, इसको लेकर सरकार की ओर से क्या कदम उठाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।